हाई गाईज मैं हूर एका चौछरी और स्वागत है आप सभी का नीच स्टूटन खपरी के नई वीडियो में तो यार अगर आप उत्राखंड से हैं या उत्राखंड में MBPS या BDS का प्लान करें तो कहीं न कहीं आपको पैदा हबा की Round 2, Neat Round 2 की जो हैं वो अल्रे क्लेर कर दी हैं ऐसे में Round 3 में जो वेकेंट सीट्स हैं कितनी वेकेंट सीट्स हैं या और प्राइवेट कॉल्जिज में गवंट कॉलजिज में या जो भी डेंटल कॉलेजेज हैं उन सभी में तो यह विटियो बहुत हेलफूर होने वाली उन सभी स्टूदेंस के लिए जो जानना चाहते हैं तो विटियो को लाज तक ज़रूर देखना अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना वेल सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पर Wacant Seeds Round 3 उत्तराखंड Government College के लिए अगर हम यहाँ पर बात करें Round 3 में कितनी Wacant Seeds यहाँ पर मौझूद हैं तो यहाँ पर अगर बात करें आप देख सकते हैं category wise vacant seats का जो है यहाँ पर सारा categorization किया गया है आप यहाँ पर अपनी category के according सारे vacant seats जो है देख सकते हैं विल बात करें you are unreserved यानि general category की तो अगर आप general category से हैं तो यहाँ vacant seats देख सकते हैं particularly 18 vacant seats यहाँ पर मौजूद हैं हम particularly यहाँ पर government colleges की ही बात करें हैं ST category के लिए अगर हम बात करें यहाँ पर तो 10 vacant seats करीबन यहाँ पर मौजूद है वही OBC के लिए अगर हम बात करें यहाँ पर तो अगर आप OBC category से हैं तो यहाँ पर जो vacant seats मौजूद है वो है 7 जी हाँ साथ vacant seats यहाँ पर मौजूद है particularly OBC category के अगर हम बात करें और फिर से मैं आपको एक बार बता दूँ कि यह सिर्फ हम government colleges के ही अभी बात कर रहे हैं यहाँ पर बात करें ST के लिए अगर ST category से आप belong करते हैं तो vacant seats जो है यहाँ पर एक ही vacant seats यहाँ पर available है, मौजूद है वहीं EWS category में जो seats है वो यहाँ पर सेम ST में जतनी है वहीं उत्रा ही EWS category में भी यहाँ पर एक ही vacant seats मौजूद है आगे हम यहाँ पर बात करें vacant seats round 3 उत्राखन private colleges जैसे कि हमने government colleges के vacant seats की बात की हैं यहाँ पर अब private colleges की अगर हम यहाँ पर बात करें कि you know private colleges में कितनी vacant seats है किस category में कितनी vacant seats यहाँ पर मौजूद है तो उस पर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं category wise again सीज का भी distribution किया गया है UR category के लिए यहाँ पर 29 जी हाँ total 29 seats यहाँ पर vacant है मौझूद है SC के लिए अगर बात करें तो यहाँ पर 26 seats मौझूद है वही OBC category में 7 seats available है 7 seats तो अगर आप OBC category से हैं तो आप भी यहाँ पर जो है private colleges के लिए you know vacant seats को consider कर सकते हैं एक बार ST category में वहीं यह जो है सिर्फ 4 seats यहाँ पर vacant है मौझूद है ठीक है तो यह हमने private colleges की यहाँ पर बात की है कि private colleges के अंदर कितनी vacant seats आपकी होने वाले है अब बात कर लेते हैं vacant seats round 3 उत्राखन dental college यहाँ तो जो भी students you know BDS करना चाहते हैं BDS pursue करना चाहते हैं तो उनके लिए कहीं न कहीं dental colleges का एक बार vacant seats देखना बहुत ही important हो जाता है यहाँ पर category की हम बात करें you are unresolved general category की हम बात करें तो dental colleges के लिए 31 seats यहाँ पर मौझूद हैं वही ST category में 11 seats मौझूद हैं वही OBC के अंदर आप देख सकते हैं 5 seats हैं सिर्फ और ST category में अगर आप हैं तो overall यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 4 vacant seats रह जाती हैं round 3 के लिए तो यह जो है यहाँ पर overall dental colleges की seats के हमने बात की हैं तो यह you know government colleges, private colleges, dental colleges round 3 में कितनी vacant seats मौझूद हैं उस हसाब से आप यह सारी चीजें you know calculate कर सकते हैं अपनी choice filling कर सकते हैं I hope सारी doubts clear हो गए होंगे लेकिन फिर भी अगर कोई doubt है कोई भी query है कोई भी सवाल है comment section में जरूर बिताइए और इसी तरहें की informative वीडियो के लिए एंपर गोरे सब्सक्राइब नीच तूर्ण खाबरी